हेलो व्यूअर्स, मैं हूं गोल्डी और Goldie's Kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूं।
दिवाली स्पेशल में आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आए हूँ शक्कर पारे की एकदम अलग सी रेसिपी और हम इस शक्कर पारे को बनाएंगे एकदम नए ट्रिक के साथ। हम इसे गेहूं के आटे से बनाएंगे जो बहुत ज़्यादा क्रिस्पी और खस्ती होगी, खाने में बहुत ही मज़ेदार। और सबसे ख़ास बात कि आप इसे दो से तीन महीनों के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं। ये देखिए, तो आपने देखा कि गेहूं के आटे से भी बहुत ही बढ़िया क्रिस्पी शक्कर पारे बना करके तैयार किए जा सकते हैं। तो
अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बगल में छोटा सा बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आने वाले मेरे नए अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो आइए शुरू करते हैं।
आटे से एकदम खस्ते शक्कर पारे बनाने के लिए सबसे पहले हम एक बोल लेंगे और इस बोल में हम ऐड करेंगे 200 ग्राम के करीब चीनी। अगर आप मेजरिंग कप से देखें तो ये एक कप है। आप चाहें तो यहाँ पे शुगर पाउडर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। और अब इस बोल में मैं ऐड करूँगी मिल्क। मैंने यहाँ पे जितना चीनी लिया था उतना ही मैंने इसमें मिल्क लिया है, यानी कि 200 ml हम इसमें मिल्क ऐड करेंगे। और दूध को मैंने अच्छी तरीके से गर्म किया है। अच्छी तरीके से यानी इतना गर्म कि आपकी उंगलियाँ सह सके उतना गर्म हमें दूध को करना है। तो दूध डाल देंगे हम इस बोल में। और अब मैं इन दोनों इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरीके से मिक्स करूंगी ताकि चीनी अच्छी तरीके से दूध में घुल जाए। अगर आप यहाँ पे शुगर पाउडर का इस्तेमाल करते हैं तो मिल्क के साथ उसे मिक्स करना और भी आसान हो जाएगा। यहाँ पे मैं आपको एक छोटा सा टिप देना चाहूँगी। आप चाहें तो आटे के साथ भी चीनी पाउडर को मिक्स करके आप आटा गूंथ सकते हैं, बट अगर आप इस तरीके से बनाते हैं तो जो शक्कर पारे का टेस्ट है वो और भी अच्छा लगता है और आप उसे स्टोर करके काफ़ी समय तक रख भी सकते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि दूध में चीनी अच्छी तरीके से घुल गई है। तो अब हम नेक्स्ट प्रोसेस स्टार्ट करेंगे, यानी हम आटा गूंथ करके तैयार करेंगे शक्कर पारे के लिए। तो हमने यहाँ पे एक बड़ा सा बर्तन ले लिया है और अब इस बड़े से परात में मैं ऐड करूंगी आटा। मैंने यहाँ पे दो कप आटा लिया है। अगर आप वेट में देखिए तो ये आधा किलो के करीब है। और आप यहाँ पे चाहें तो आटा के रिप्लेसमेंट में हमने गेहूं का आटा लिया है और गेहूं के आटे के रिप्लेसमेंट में आप मैदा का इस्तेमाल कर सकते हैं, सूजी का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब मैं आटा इसमें डाल दूँगी। आटा डालने के बाद अब मैं इसमें ऐड करूंगी सूजी। तो सूजी हम यहाँ पे सिर्फ तीन से चार बड़े चम्मच के करीब ही ऐड करेंगे। बहुत ज़्यादा सूजी ऐड करेंगे तो शक्कर पारे फट सकते हैं, तो इसलिए सूजी की क्वांटिटी को हमने कम रखा है। सूजी हम यहाँ पे बारीक वाली इस्तेमाल करेंगे। अगर आपके पास मोटे दाने वाली सूजी है तो आप मिक्सर जार में डाल करके उसे अच्छे से ग्राइंड कर लीजिए, या फिर आप सूजी को स्किप भी कर सकते हैं। ये देखिए, मैंने इसमें तीन चम्मच के करीब सूजी ऐड कर दिया है। और अब मैं इसमें ऐड करूंगी बेकिंग सोडा। ये खाने का सोडा है, लगभग एक चौथाई चम्मच के करीब हम इसमें खाने का सोडा ऐड करेंगे। खाने का सोडा डालने के बाद सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। आटे को मिक्स करने के साथ साथ अब हम इसमें ऐड करेंगे मोयन। तो मोयन के लिए यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने पहले से ही घी को गर्म होने के लिए रख दिया था और घी अच्छी तरीके से गर्म हो गया है। तो लगभग एक चौथाई कप हम इसमें घी ऐड करेंगे। तो घी डालने से पहले एक बात का ध्यान रखिए, आप थोड़ा थोड़ा करके इसमें घी ऐड करिए, उसके बाद हम इसमें मिक्स करेंगे। थोड़ा थोड़ा घी इसलिए ऐड किया जाता है ताकि हमें परफेक्ट पता चले कि मोयन हमें कितना ज़रूरत है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अभी आटा थोड़ा सा ड्राई है तो मैं इसमें और घी ऐड करूँगी।
मोयन डालने के बाद अब मैं फिर से इसे अच्छी तरीके से मिक्स करूँगी और मैं इसे अपने दोनों हाथों से रगड़ते हुए अच्छे से मिक्स करूँगी ताकि आटा और मोयन अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए। मोयन और आटा हमारा बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स हो गया है। अगर आप अपने हाथों से इस तरीके से प्रेस करते हैं तो ये बहुत ही आसानी से लड्डू भी बन जाएगा और टूट भी जाएगा। तो आप समझ जाइए कि आपने इसमें मोयन बहुत ही परफेक्ट ऐड किया है। तो अब मैं इसका आटा गूँथ करके तैयार करूँगी। तो अब हम इसमें चीनी और दूध का घोल ऐड करेंगे। हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके चीनी और दूध का घोल ऐड करेंगे ताकि डो हमारा एकदम परफेक्टली गूँथ करके तैयार हो जाए। और यहाँ पे हम जो आटा गूँथ रहे हैं शक्कर पारे के लिए, ना वो बहुत ज़्यादा टाइट होना चाहिए, ना बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होना चाहिए। हम यहाँ पे सेमी सॉफ्ट आटा गूँथ करके तैयार करेंगे। और ये लीजिए एकदम परफेक्ट आटा गूँथ करके हमने यहाँ पे तैयार कर लिया है। तो अब इस आटे को मैं ढक देती हूँ लगभग 15 से 20 मिनट के लिए। उसके बाद मैं आपको इससे बहुत ही बढ़िया शक्कर पारे बना करके दिखाऊंगी। तो जब तक आटा हमारा रेस्ट हो रहा है तब तक जल्दी से मैं ऑयल को गर्म होने के लिए रख देती हूँ। शक्कर पारे को फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पे कढ़ाई रख दिया है गर्म होने के लिए और अब मैं इसमें ऐड करूँगी ऑयल। मैंने यहाँ पे सनफ्लावर ऑयल का इस्तेमाल किया है, आप चाहें तो वनस्पति घी या नॉर्मल घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ऑयल को हम मीडियम फ्लेम पे अच्छी तरीके से गर्म होने देंगे। और ये लीजिए शक्कर पारे के डो को रेस्ट होते हुए लगभग 15 मिनट हो चुके हैं। तो अब मैं इसे लगभग 3 पार्ट में डिवाइड कर लेती हूँ। 3 पार्ट में डिवाइड करने के बाद मैं इसे राउंड शेप दे दूँगी। ये देखिए कुछ इस प्रकार से। राउंड शेप देने के बाद अब मैं इसे डायरेक्टली चकले पे रखूँगी और चकले पे रखने के बाद मुझे इसे हल्का सा प्रेस करते हुए इसे बेलना है। साइड के एजेस बेलते समय आप देखेंगे क्रैक होंगे, बट घबराने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमें इसे नाइफ से कट करना है। तो आप इसे अपने चॉइस के हिसाब से कट कर सकते हैं। और ये लीजिए मैंने इसे राउंड शेप में बेल लिया है और आप इसकी थिकनेस देख सकते हैं, कुछ इस प्रकार से आधा इंच मोटा होना चाहिए। तो अब मैं इसे कट करूंगी। तो सबसे पहले हम इसे नाइफ के थ्रू स्क्वायर पीसेस में कट करेंगे ताकि हम इसे अच्छा शेप दे सकें। ये देखिए कुछ इस प्रकार से स्क्वायर पीसेस में कट करने के बाद मैं इसे लंबे लंबे पीसेस में कट करूंगी। ये देखिए कुछ इस प्रकार से लंबे लंबे पीसेस में कट करने के बाद मुझे इसे स्क्वायर शेप देना है। तो आप चाहें तो इसे डायमंड शेप भी दे सकते हैं। तो ये देखिए कुछ इस प्रकार से मैं इसे कट करूंगी। और ये देखिए हमने यहाँ पे इसे स्क्वायर शेप दे दिया है, एकदम परफेक्टली स्क्वायर शेप बन गया है। ये देखिए गाइस, आप चाहें तो अपने चॉइस के हिसाब से इसे थोड़ा बड़ा या छोटा भी कर सकते हैं। और ये देखिए गाइस, है ना एकदम परफेक्ट। तो चलिए हम इसे फ्राई कर लेते हैं। इसी प्रकार से हम डो से और भी शक्कर पारे बना करके तैयार कर लेंगे।
और ये देखिए ऑयल भी हल्का सा मीडियम गर्म हो चुका है। तो आइए मैं डो का एक छोटा सा टुकड़ा इसमें डाल करके देखती हूँ। और आप देख सकते हैं ऑयल बहुत ज़्यादा भी गर्म नहीं है और बहुत कम भी गर्म नहीं है, जितना मीडियम होना चाहिए उतना गर्म है। और इस स्टेज में फ्लेम को मीडियम ही रहने दूंगी और हम इसमें तैयार के शक्कर पारे को डालेंगे और उन्हें अच्छी तरीके से मीडियम फ्लेम पे फ्राई कर लेंगे। कढ़ाई में जितना स्पेस होगा हम उसमें और भी शक्कर पारे डाल करके उन्हें अच्छे से फ्राई करेंगे। तो फ्लेम को हमने यहाँ पे मीडियम रखा है और मीडियम फ्लेम पे हम इसे अच्छी तरीके से फ्राई होने देंगे। शक्कर पारे जितने ही लो टू मीडियम फ्लेम पे फ्राई होंगे उतने ही अच्छे से फूलेंगे और क्रिस्पी बन करके तैयार होंगे। तो एक बैच के शक्कर पारे को फ्राई होने में लगभग पाँच से सात मिनट का समय लग जाता है, कभी कभार दस मिनट भी लग जाता है। तो इसलिए बहुत ही आराम से और अच्छी तरीके से हमें इसे फ्राई करना है। शक्कर पारों को डालने के बाद मैं इसे दो मिनट के लिए बिल्कुल भी टच नहीं करूँगी, क्योंकि अगर मैंने इसे तुरंत फ्लिप किया तो ये टूट भी सकते हैं। तो इसलिए दो मिनट के बाद मैं इसे चेक करके आपको दिखाऊंगी। शक्कर पारे को फ्राई होते हुए लगभग दो से तीन मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं कि जितने भी शक्कर पारे हैं अच्छी तरीके से फूलने शुरू हो गए हैं और इसके अंदर आप देख सकते हैं हल्की हल्की लाइन बननी शुरू हो गई है, यानी बहुत ही अच्छी तरीके से ये फूल रहा है। तो अब मैं इसे फ्लिप करती हूँ ताकि ये एक तरफ से जले नहीं और चारों तरफ से अच्छी तरीके से सिक जाए। बहुत ही अच्छी तरीके से शक्कर पारे फूल रहे हैं, तो इसी तरीके से हम इसे फ्राई कर लेंगे और लगभग सात मिनट लगेगा इसे फ्राई होने के लिए। तो मैं इसी तरीके से इसे हल्का हल्का फ्लिप करते हुए चेक करती रहूँगी बीच बीच में। सो फाइनली आप देख सकते हैं कि शक्कर पारे हमारे बहुत ही अच्छी तरीके से फ्राई हो गए हैं। इनका कलर आप देख सकते हैं हल्का सा गोल्डन ब्राउन जैसा मैंने कहा था। तो अब मैं इसे बाहर निकाल लेती हूँ कढ़ाई में से ताकि ये बिल्कुल भी जले नहीं। और ये देखिए गाइस, है ना बहुत ही बढ़िया खस्ते क्रिस्पी मज़ेदार शक्कर पारे जो हमने गेहूं के आटे से बनाया है। और आप देख सकते हैं इसमें बीच बीच में लाइन, यही शक्कर पारे का मेन इंडिकेशन होता है कि शक्कर पारे हमारे खस्ते और क्रिस्पी बन करके तैयार हुए हैं। तो इसी तरीके से मैं और भी शक्कर पारे बना करके तैयार कर लेती हूँ। और ये लीजिए शक्कर पारे हमारे बन करके तैयार हो गए हैं। तो अब बारी है इसकी क्रिस्पीनेस चेक करने की। और ये देखिए बहुत ही बढ़िया एकदम क्रिस्पी खस्ते शक्कर पारे बने हैं। इसके अंदर की लाइन देख सकते हैं गाइस, ये एकदम मार्केट स्टाइल शक्कर पारे बन करके तैयार हुए हैं, वो भी गेहूं के आटे से। तो देखा ना बहुत ही मज़ेदार शक्कर पारे हमारे बन गए हैं, खाने में बहुत ही मज़ेदार है गाइस। तो आपने देखा कि गेहूं के आटे से भी बहुत ही बढ़िया शक्कर पारे बना करके तैयार किए जा सकते हैं और इस शक्कर पारे को आप दो से तीन महीनों के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो गाइस इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए और कमेंट सेक्शन में मुझे लिख करके बताइए कि आपको रेसिपी कैसी लगी। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आने वाले मेरे नए अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचे। Thank you friends, keep watching Goldie's Kitchen. Bye bye friends, मैं जल्द ही मिलूंगी आपके लिए और भी नई नई इंटरेस्टिंग सी रेसिपी लेकर के। तब तक के लिए मैं इसे इंजॉय करती हूँ और आप देखते रहिए Goldie's Kitchen. Bye bye.